एक फेक लेडी सब इंस्पेक्टर को Baramulla पुलिस ने हिरासत में लिया है और उसके पास से सब इंस्पेक्टर की यूनिफॉर्म और साथ साथ उसके पोजीशन से दस हजार रुपया कैश भी बरामद हुआ है। ये लेडी झूठी है और ये अपने आप को सब इंस्पेक्टर कहती है और ये दावा करती है कि मैं जम्मू कश्मीर में बतौर सब इंस्पेक्टर का काम करती हूँ और इसका नाम जो है वो आयशा है और लोगों को ठगने का काम करती है। हुआ ये, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि कल जो है कंजर Baramulla पुलिस को एक शिकायत दर्ज होती है और ये शिकायत देने वाले का नाम मैं आपके सामने रख दूं, वासिफ हसन है। वासिफ हसन जो है कंजर Baramulla पुलिस के पास पहुंचते हैं, पुलिस स्टेशन में पहुंचते हैं और वो कहते हैं कि यानी जब मैं बस यात्रा, यानी जब वो एक बस में बैठे थे, एक लेडी उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करती है और लेडी उसने बताती है कि वो पुलिस में सब इंस्पेक्टर है, अगर तुम्हें कोई नौकरी चाहिए तो वो तुम्हें भी जो है वो जॉब लगवा देगी। तो आप भी जानते हैं कि आजकल रोजगार तो है नहीं, अगर आप किसी को कहेंगे कि मैं तुम्हें नौकरी लगवा दूंगा तो शायद लोग भरोसा कर लेते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि जॉब्स अपॉर्चुनिटी बहुत कम है, तो हो सकता है धोखाधड़ी और बैकडोर एंट्री से जॉब हो। तो इस वासिफ हुसैन ने उस औरत को, यानी जो अपने आप को पोज कर रही थी कि मैं सब इंस्पेक्टर हूँ, उसने उसे दस हजार रुपए भी दे दिए। और आपको ये भी बता दे, फिर इस औरत ने उसे दोबारा शाम को फोन किया, यानी जो अपने आप को सब इंस्पेक्टर बताती है और जिसका नाम आयशा है, ये उसे फोन कॉल करती है और कहती है कि दो तीन दिन में तुम्हें नौकरी लगवा दूंगी, लेकिन तुम जानते हो ना कि तुम्हें नौकरी लगवाने के लिए पैसों की जरूरत है। जब वासिफ हुसैन कहता है मैंने तुम्हें दस हजार तो दे दिए हैं, वो कहती है तीन से चार दिनों में तुम्हारी नौकरी लग जाएगी, तो क्या अब तुम्हें ये पैसे भारी पड़ रहे हैं, तुम्हें और पैसे मुझे जो है वो देने होंगे। वासिफ हुसैन कंजर Baramulla के ही रहने वाले हैं, वो कंजर Baramulla पुलिस स्टेशन जाते हैं, वो बताते हैं कि मुझे कुछ गड़बड़ी लग रही है और ये औरत लगातार जो है वो ये दावा कर रही है कि मैं तुम्हें पुलिस में जो है वो कांस्टेबल लगा दूंगी, मैं तुम्हें पुलिस में जो है वो नौकरी लगा दूंगी, तो तुम मुझे जो है वो दस हजार रुपए से ज्यादा पैसे दो। देखिए दावा क्या हो रहा है यहाँ पर, जो सब इंस्पेक्टर है वो कह रहा है यहाँ पर मिस्टर हसन को, वासिफ हसन को, कि मैं तुम्हें जो है कांस्टेबल की पोस्ट पर जम्मू कश्मीर पुलिस में लगा दूंगी, तुमने मुझे दस हजार रुपए दिए हैं, अगर तुम्हें कांस्टेबल भर्ती होना है तो तुम्हें मुझे दस हजार रुपए से ज्यादा पैसे देने होंगे। वासिफ हुसैन को जो है वो शक होता है और जिस तरह से मैंने आपको बताया कि एक नौ दो हजार तेईस को जो है वो उससे मिलती है और उससे पैसे लेती है, फिर उसके बाद में वो शाम को उसे फोन करती है और कहती है कि तुम्हें क्या एडिशनल अमाउंट दे दो जिसके साथ मैं तुम्हें तुम्हारा अपॉइंटमेंट लेटर दे दूं और दो तीन दिन में तुम्हें जो है बतौर कांस्टेबल भर्ती कर लिया जाएगा। ये वासिफ हुसैन जो है वो पुलिस के पास पहुंचते हैं, शिकायत करते हैं, पुलिस की शिकायत पर जो है उस लेडी को पकड़ने की कोशिश करती है। तस्वीरों में आपने वो लेडी देखी है ना कि कितनी मासूम और कितनी शरीफ लग रही है, और अभी देखिए जिस तरह से नकाब और हिजाब डाला हुआ है। आप देखिए कि यही लोग हैं जो हमारी सोसाइटी को बदनाम करते हैं, जो हमारा नाम जो है वो खराब करते हैं। आगे मैं बता दूं कि पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो है इस लेडी को पकड़ लिया जो अपने आप को आयशा कहती थी और अपना नाम आयशा बताती थी और कहती थी कि मैं जम्मू कश्मीर पुलिस में जो है वो सब इंस्पेक्टर हूँ, बल्कि ऐसा कुछ नहीं है। इसका नाम बिस्मा यूसुफ है, इसके पिता का नाम, और इसका नाम भी मैं आपको बता दूं मोहम्मद यूसुफ शेख जो रेजिडेंट के रहने वाले हैं, ये उनकी बेटी है बिस्मा यूसुफ जो है इसका नाम है, और इनके पिता का नाम जो है वो मोहम्मद यूसुफ शेख है जो टप्पी खाग के रहने वाले हैं। और इसके पास से जब पुलिस ने पकड़ा दस हजार रुपये भी बरामद हुए हैं और जब पुलिस ने पकड़ा तो यूनिफॉर्म भी है। यूनिफॉर्म जो आप देख रहे हैं ना, देखिए पूरी बतौर ऐसे ही यूनिफॉर्म लग रही है जैसे किसी सब इंस्पेक्टर की हो। सबसे पहले जो है हाथ उन पर डालना चाहिए जो इस तरह की यूनिफॉर्म को बाहर भेजते हैं, आम लोगों को देते हैं और कहते हैं कि जाइए आप जो है फ्रॉड करिए। ये कंप्लेनेंट मिस्टर वासिफ हुसैन थे जिनके साथ फ्रॉड हो रहा था। उन्हें जैसे ही शक हुआ उन्हें पुलिस में कंप्लेन की और आपको बता दें उन्हीं कंप्लेन पर जो पुलिस ने रंगे हाथों जो अपने आप को आयशा कहती थी वो असल में बिस्मा यूसुफ थी। बिस्मा यूसुफ को पकड़ा, इसके पास से जो है दस हजार रुपये भी पकड़े गए हैं और आपको बता दें कि पुलिस की यूनिफॉर्म भी पकड़ी गई है। और इसका जो कंसाइनमेंट होता था ये यही होता था, लोकल लोगों को बेवकूफ बनाना, उनसे पैसे ठगना। पुलिस को इन्फॉर्मेशन मिली, पुलिस ने उस इन्फॉर्मेशन पे तहकीकात की और ऐसे मेंबर हमारी कम्युनिटी में जो आपको कहें कि हम आपको नौकरी लगा देंगे, तो रिक्वेस्ट है आप लोगों से उन पर भरोसा ना करें, क्योंकि दस हजार रुपये आज मिल गए, पुलिस मिस्टर वासिफ हुसैन को हसन को वापस दे देगी, लेकिन कल को आपको ना मिले तो आप लोग क्या करोगे? आपकी पूरी जीवन की जमा पूंजी जो है वो इसी तरह से जो है वो खर्च हो जाएगी। इसलिए आप लोगों से दरख्वास्त है किसी को भी नौकरी के लालच में आकर पैसे ना दें और ना ही पैसे देकर जो है नौकरी लगे, क्योंकि आप जानते हैं कि जो सरकार चल रही है, सरकार इस तरह के फ्रॉड्स को बढ़ावा नहीं देती और आपके पैसे भी डूब जाएंगे, आपको नौकरी भी नहीं मिलेगी। एक बड़ा अपडेट जो है Baramulla से है। आयशा नाम की लेडी अपने आप को कहती है कि मैं सब इंस्पेक्टर हूं, तुम्हारी नौकरी लगा दूंगी। आज Baramulla पुलिस खंजर पुलिस स्टेशन ने जो उसे गिरफ्तार कर लिया है। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Jammu Bulletin न्यूज। साथ ही साथ आप इस न्यूज चैनल को लाइक कर ले, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जो है वो जरूर दें।